हाँ जी, कैसे प्रयास आशा करते हैं मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले सेकेंडरी सेंटअप एग्जामिनेशन 2024 जो प्रयास तो आपका 19 तारीख का पेपर होने वाला है मेरे भाई, जिसमें आपको पास होना दम कंपलसरी है, ठीक है। तो उसी का मेरे पास तो वायरल पेपर लेके हम आ गए हैं, जो 100% आपका ओरिजिनल रहेगा, जो आपके एग्जाम में 100% प्रयास तो क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा। तो चलिए प्रयास तो आज क्लास शुरू करते हैं फटाफट। आपको पता है कि सर जी सब चीज़ कितना कितना प्रयास तो क्वेश्चन आ रहा है, एकदम सेम टू सेम। इसको बोला जाता है प्रयास तो एग्जाम से पहले एग्जाम आपका हो रहा है, ठीक है। एग्जाम से पहले प्रश्न आपका एग्जाम हो रहा है। जिस प्रकार एग्जाम bihar board द्वारा प्रश्न 2025 में आपका एग्जाम होने वाला, उसी प्रकार प्रश्न तो अभी आपको सेंटअप एग्जामिनेशन देखने के लिए मिलेगा, ठीक है जी। फर्स्ट क्वेश्चन है, बाबा साहेब अंबेडकर संपूर्ण वाङ्मय भारत सरकार कल्याण मंत्रालय द्वारा कितने खंडों में प्रकाशित हुआ? हर एक क्वेश्चन को याद करने का प्रयास कीजिएगा, रटिएगा नहीं। 21 खंड इज द राइट आंसर, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। बुद्ध, कबीर और ज्योतिबा फूले किसके चिंतन के रचनात्मक प्रेरक व्यक्ति रहे? ठीक है, बार बार हम बोल रहे हैं प्रयास तो कि हर एक क्वेश्चन को आपको याद करना है, रटना नहीं है। भीमराव अंबेडकर। काम तो मैं कासू, सॉरी, काम तो कासू बाबा का ही मालूम पड़ता है, इधर खेल रहे थे, किसने कहा था? तो वो प्रयास तो सोफर, कौन था? ड्राइवर था, ठीक ना। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 4, किसने लपक कर मदन के हाथों से उठा लिया? तो प्रयास तो आपको पता होगा कि मदन और कासू में झगड़ा हुआ था, ठीक है, जिसके कारण प्रयास तो सेन साहब ने गिरधर लाल को बाहर कर दिए थे अपना कंपनी से। तो जब घर आया मदन डरते डरते तो प्रयास तो, तो लपक कर गिरधर ने उठा कर कहते हैं ना चाबस बेटा, समझे, जो बाप नहीं कर पाया एक तूने करके दिखाया, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। 5 का देखेंगे, मदन पड़ोसियों के आवारा गर्दा छोरों छोकरों के साथ क्या कर रहा था? कबड्डी खेल रहा था ना सर जी, ये तो हर क्वेश्चन को याद होता होगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी होगा, लट्टू नचा रहा था, ठीक है, लट्टू नचा रहा था। बिल्कुल प्यार तो सेम टू सेम आपको क्वेश्चन प्यार तो देखने के लिए मिलेगा आपको बोर्ड एग्जाम जो आपको देने वाले हैं हाई स्कूल में, ठीक है जी। 6 नंबर देखिए, मैक्स मुलर के जन्म कहाँ हुआ था? मैक्स मुलर, सॉरी मेरे पास तो <laughs> मैक्स मुलर के जन्म ऐसे कहाँ हुआ? जर्मनी में होगा। इसका राइट आंसर होगा 6 दिसंबर 1823 को। कब हुआ था ये आपसे पूछा जा रहा है। आगे देखेंगे, हितोपदेश के जर्मन भाषा में अनुवाद किसने करवाया था? हितोपदेश के जर्मन भाषा में प्रश्न अनुवाद मैक्स मुलर ने कराए थे, ठीक है। 8 नंबर क्वेश्चन, मैक्स मुलर के अनुसार उनके यहाँ प्रचलित कहावतों दंत कथाओं के प्रमुख स्रोत किसे माना जाता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिएगा इसका प्रश्न तो बौद्ध धर्म का, ठीक है जी। एकदम 100% आपको सटीक आंसर यहाँ पे दिया जा रहा है, एक क्वेश्चन प्रश्न इधर उधर नहीं होने वाला है। दैवत विज्ञान का अर्थ क्या होता है? ठीक है, तो याद रखिएगा देव विज्ञान, ऑप्शन नंबर ए को टिक करेंगे। चारु चंद्र लेख किनकी रचना है? चारु चंद्र लेख प्रश्न तो किनकी रचना है? तो याद रखिएगा हजारी प्रसाद द्विवेदी की, हजारी प्रसाद द्विवेदी की। 11 नंबर क्वेश्चन मोस्ट वीवीआई प्रश्न तो यहाँ तो आपको देखने के लिए मिलेगा और मेन एग्जाम में आपको जरूर आएगा ये क्वेश्चन कि गौड़ देश के लोग को कैसा नाखून पसंद होते हैं। तो आप पढ़े होंगे प्रश्न तो बड़े बड़े नाखून, ठीक है जी। गौड़ देश के लोगों को नाखून क्या पसंद होते हैं? बड़े बड़े। आगे देखते हैं, आदमी के नाखून क्यों बढ़ते हैं? तो ये प्रश्न तो लेखक के सामने कैसे किसने पूछा था? तो आपको पता होगा कि लेखक की छोटी लड़की ने कि पापा नाखून क्यों बढ़ते हैं, तो वो अचानक सोच में पड़ गए थे, ठीक है, और इसका कोई जवाब ही नहीं था। ऐसे ही बच्चा के सामने आप रहिएगा तो आपका बात मतलब बंद है, वो <laughs> बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। ऐसे ऐसे सवाल आते हैं ना कि आप जवाब ही नहीं दे पाइएगा। पुराने के मोह सब समय वांछित ही नहीं, किसके शीर्षक की पंक्ति है? तेरह का राइट आंसर याद रखिएगा, नाखून क्यों बढ़ते हैं। लेखक कौन है? हजारी प्रसाद द्विवेदी, हजारी प्रसाद द्विवेदी। नागरी लिपि शीर्षक पाठ के पुस्तक लिया गया है। नागरी लिपि जो प्रश्न शीर्षक है वो कहाँ से लिया गया है? तो भारतीय लिपियों की कहानी से, भारतीय लिपियों की कहानी से। कोकण के शिलाहार, मानखेट के राष्ट्रकूट, देवगिरी यादव तथा विजयनगर के शासकों के लेख किस लिपि में है? तो याद रखिए नंदी नागरी लिपि, नंदी नागरी लिपि। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। सोलह नंबर में प्रश्न, तो दंती दुर्ग के बाद राष्ट्रकूटों की गद्दी पर कौन बैठा था? दंती दुर्ग के बाद राष्ट्रकूटों की गद्दी पर कौन बैठा था? तो याद रखिए कृष्ण प्रथम, कृष्ण प्रथम। किसके गले में स्कॉटों की तरह रुमाल बंधा था? बताइए प्रश्न। ये तो सिंपल आपको लग रहा होगा ना जी। <laughs> सर जी बहादुर गोरा चीटा लड़का कहाँ से आया था भाग के? नेपाल से ना जी, नेपाल के रहने वाला था। अठारह नंबर, सुखजीवी नामक उपन्यास किसने लिखा? ठीक है, तो याद रखिए प्रश्न तो अमरकांत ने। बहादुर के भी लेखक कौन है? अमरकांत। बहादुर के बाप कहाँ मारा गया था? ये क्वेश्चन bihar board के द्वारा कई बार पूछा गया है, ठीक ना, और आपके सेंटअप एग्जामिनेशन में प्रश्न तो सेम टू सेम ये रहेगा। तो याद रखिए युद्ध में, ठीक है जी, युद्ध में याद कर लीजिए। हिदायत शब्द का अर्थ क्या होता है? तो हिदायत का मतलब होता है प्रश्न तो चेतावनी। आप बोलिएगा ना, कहते हैं ना किसी को कि देख चेतावनी दे रहे हैं, तो बोलिएगा हिदायत दे रहे हैं, ठीक है। <laughs> प्रगतिशील आलोचना किन्हीं अमूर्त सिद्धांतों को संकलन नहीं है, वह साहित्य का परंपरा का क्या है? आपको बताना है प्रश्न, तो याद रखिए मृत ज्ञान, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। रोन नदी के दूसरी ओर अबिन्यू के एक हिस्सा लगभग स्वतंत्र, उसका नाम क्या है? तो रोन नदी प्रश्न आपको पता है कहाँ? दक्षिण फ्रांस में, और उसकी दूसरी ओर के क्या बोलते हैं उसको? बिल्नब या अबिन्यू, बिल्नब ला अबिन्यू, ठीक है। चलिए, अब वहां भी ला शत्रुज है, याद रखिए। साहिनी शब्द का अर्थ क्या है? साहिनी शब्द का प्रश्न तो Sudhir Bahadur Shah, option number D को टिक करेंगे। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, लेखक श्रीनिवास ने किस साहित्य की प्रस्थान प्रतिष्ठित रचनाओं में से हैं? तो श्रीनिवास याद रखिए दही वाला मगम्मा के लेखकों ने श्रीनिवास, और कैसा था प्रश्न? तो कन्नड़, ठीक है जी। चलिए, साहित्य अकेडमी लेखक श्रीनिवास की कहानी संकलन के तो सन्ना कैथीगुल्लू के किस वर्ष पुरस्कार किया गया? तो उन्नीस सौ अड़सठ, ऑप्शन नंबर बी को टिक करना है। आपको हर एक क्वेश्चन को सर जी क्या करना है, तो दो बार तीन बार वीडियो देख के याद कर लेना है, ठीक ना, रटना नहीं है। तुम्हारा क्या है माँ, तुम्हारे पास गाय बैल पैसा, तुम्हें क्या पाल सकता है, पाल सकता हूँ, किसने कहा था? तो आपको पता होगा प्रयास तो मंगम्मा के बेटे ने, जब मंगम्मा से अलग हुआ था तो बोला था, ठीक ना। तो याद रखिएगा छब्बीस का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर मंगम्मा के बेटी नहीं होगा, बेटा होगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है, बेटा। यहाँ पे देखिए बेटी लिखा हुआ है, तो ये थोड़ा सा एग्जाम में ध्यान रखिएगा, नहीं तो गलती हो जाएगा। किस लेखक के कथा साहित्य में उड़ीसा जीवन की गहरी प्रयास, तो आप सिंपल पकड़िए उड़ीसा, तो उड़ीसा सर जी किसके बारे में था? तो सात कोड़ी होता। चलिए ठीक है, चलिए प्रयास तो आगे देखते हैं। ढाते विश्वास के दिया गया था ना जी। लक्ष्मी किसके घर काम करती है? तो तहसीलदार के घर में, ठीक है। और लक्ष्मी के पति कहाँ रहता था? कलकत्ता। क्या नाम था प्रयास? तो लक्ष्मण। ढहते विश्वास कहानी में लक्ष्मी के पड़ोसी जो लड़ा पढ़ाकू लड़का कौन था? ठीक है, उनतीस नंबर, थोड़ा छोटा छोटा लिखा हुआ है ना, तुमको पढ़ने में दिक्कत हो रहा है, याद रखिए गुण निधि, गुण निधि। और लक्ष्मी के बड़े बेटे का नाम क्या था? अच्युत, ठीक है जी। माँ शीर्षक के लेखक का नाम क्या है? मतलब प्रयास तो जो माँ का लेखक कौन है, फटाफट आपको बताना है तीस नंबर का। तो इस पर पेटलीकर, इस पर पेटलीकर, दहीवाला के श्रीनिवास, याद रखिएगा ये सब, ठीक है। माँ जी लोगों को अस्पताल के लिए किसका उपमा देती थी? जो माँ थी प्यास तो वो अस्पताल को किसका उपमा देती थी, आपको पता होगा। तो सर जी गौशाला की, कहते थे ना कि जो एक माँ अगर सेवा नहीं कर सकती अपने बच्चों को तो मतलब अस्पताल क्या ही करेगा, ठीक है। आगे देखिए, पपाती के चारों ओर खड़े डॉक्टर बारी बारी से आकर प्यास तो किसकी सहायता से आंखों के भीतर भाग के परीक्षण कर रहे थे? तो याद रखिए प्यास तो स्टेथोस्कोप से, स्टेथोस्कोप से। अरे अपनी अमीरी दिखाने के लिए रसमलाई भेजी है क्या, यह किसने कहा? ओ माय गॉड, आपको पता होगा प्यास तो जब सीता तीनों बेटे के यहाँ, जब नारायण, बिज्जू और कैलाश तीनों यहाँ रहने लगी थी, तो एक मिनट प्यास तो क्या भेजे थे? रसमलाई भेजी थी। तो फिर दूसरा जिसके पास गए भाई, वो बोलते हैं कि अपनी अमीरी दिखाने के लिए रसमलाई भेजी है क्या, तो वो किसने कहा था, ये आपको बताना है। तो नारायण की पत्नी भंवरी ने। और याद रखिएगा बिज्जू की पत्नी पुष्पा, देख रहे हैं पुष्पा मूवी यहीं से बना है मेरे भाई। कैलाश की पत्नी राधा, ऐसे ही पूछ देता है कैलाश की पत्नी का नाम क्या है? राधा। याद रखिएगा बिज्जू की पत्नी पुष्पा और नारायण की पत्नी भंवरी। ओ माय गॉड। राम नाम विधि जग जन्मा शीर्षक कवि के पास तो रचनाकार कौन है? चौंतीस का फटाफट याद रखिए गुरु नानक।
गुरु नानक। ऐनी शब्द का अर्थ क्या है? ऐनी शब्द का अर्थ मेरे पास तो गृह। ऐनिक शब्द का अर्थ क्या है? गृह। बानी कब विष के समान हो जाता है? ठीक है, तो बानी में प्यास तो राम नाम के बिना विष के समान हो जाता है। अब आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लग रहा है, और हंड्रेड परसेंट प्रयास तो आपको ये सब क्वेश्चन सेम टू सेम आपके एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा। सैंतीस नंबर, मो मन मानिक ले गए चित चोर नंद दंद, यह पंक्ति प्रयास तो किससे उद्धत है? फटाफट आपको बताना है, प्रेम यानी श्री राधिका से। स्वदेशी शीर्षक कविता का नाम क्या है? ओ my God, स्वदेशी के प्रयास तो लेखक कौन है? तो आपको याद होगा प्रेमघन। ठीक है जी, प्रेमघन। जीवनानंद दास किसका है? लौट कर आऊंगा फिर। सुमित्रानंद पंत प्रयास तो किसका? भारत माता का। अब बीरेंद्र डंगवाल लगता है हमारी नींद, ध्यान दीजिएगा। इनमें से कौन सी रचना बद्रीनाथ चौधरी यानी प्रेम घन के प्रयास तो नहीं है? तो देखिए भारत माता सुमित्रानंद पंत, लौट कर आऊंगा फिर जीवनानंद दास, एक ब्रिज की हत्या कुंवर नारायण, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ये है मेरे प्यास तो, ठीक है जी। चलिए, स्वदेशी कविता किससे संकलित है? स्वदेशी तो प्रेम घन से। स्वदेशी के लेखक कौन भी है? प्रेम घन, बद्रीनारायण प्रेम घन। देखिए प्यास तो आपको ना हमेशा हम बार बार बोलते हैं कि सात से आठ नंबर बोर्ड एग्जाम में आपको फ्री के मिलेगा, सिर्फ लेखक का नाम और मेरे पास तो जो चैप्टर है उसको याद कर लीजिए। आठ नौ दस ऑब्जेक्टिव यहाँ से आप बना लीजिएगा। सुमित्रानंद पंत उत्तरांचल के किस जिले के रहने वाले थे? तो वो बागेश्वर, बागेश्वर वाला बाबा जानते भी होंगे आप लोग ना मेरे पास। तो भारत माता शीर्षक के काव्य कृति ली गई है, ठीक है, तो 42 का याद रखिएगा ग्राम से। भारत माता पास तो ऐसे ही बोलते हैं कि कहाँ बसते हैं? ग्राम में ही बसते हैं। अगर भारत माता को आपको देखना है तो कहाँ जाना होगा? ग्राम में। चलिए आगे देखेंगे प्रयास तो, ठीक है जी, फटाफट। कवि रामधारी सिंह दिनकर किसकी रचना ज्ञानपीठ के लिए प्रयास इनको पुरस्कार प्राप्त हुआ था? 43, तो उर्वशी के लिए, उर्वशी खटोला एक हीरोइन के भी नाम है। <laughs> देवता कहीं सड़कों पर गिट्टी तोड़ रहे हैं, देवता मिलेंगे खेतों खलिहानों में, यह पंक्ति कहाँ का है? तो मेरे पास तो आपको पता होगा कि अक्षर ज्ञान नहीं, जनतंत्र हिरोशिमा। 44, 44 का प्रयास तो जनतंत्र का जन्म है, ठीक है, जनतंत्र का जन्म है। आगे आते हैं, निम्नलिखित में सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की कविता, ओ my God बहुत ही अच्छा है, हिरोशिमा, ठीक है। आपको पता होगा प्रयास तो कि जापान में क्या अमेरिका क्या किया था जी, दो को परमाणु बम गिरा दिया था, तो आपको ये याद होना चाहिए, एक हिरोशिमा पे और एक नागासाकी पे। कुंवर नारायण ने रचित इन दिनों साहित्य की कौन सी विद्या है? इन दिन साहित्य कौन सी विद्या है? काव्य संग्रह। तो ये सब क्वेश्चन बहुत ही अच्छा अच्छा है जितने भी हम आपको दे रहे हैं प्रयास, तो यहाँ तो आपको एग्जाम में हाई स्कूल में आएगा ही, आपको बोर्ड परीक्षा में यहाँ से पूछा जाएगा, तो इसीलिए अपने आप को जांचिए और देखिए कि 50 क्वेश्चन हम आसानी से बना पाते हैं कि नहीं। नहीं तो प्यास तो अभी भी मेहनत की ज़रूरत है और लगिए मेहनत। कहते हैं ना कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चल के समुंदर भी आएगा, थक कर न बैठ मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगा, मिलने का मज़ा भी आएगा। तो थोड़ी सी प्यास तो सारा फेस्टिवल हम लोग का ख़त्म हो गया है, तो पढ़ाई पे थोड़ा सा ध्यान दीजिए और अपना बेस्ट दीजिए, ताकि दो महीना प्यास तो आपकी पूरी ज़िंदगी बुढ़ापा तक आपसे दादा, जब आप दादा बन जाएंगे तो आपसे पोता जी पूछेंगे दादाजी आपका मैट्रिक में कितना नंबर था, इसीलिए आपको अच्छा नंबर लाना है, ठीक ना, ताकि आप बता सकें। हमारी नींद, नींद प्यास तो हमारी नींद में हो जाएगा, ठीक है, कुछ इंच बढ़ गया था पेड़, ठीक है। चलिए, जीवन क्रम किसका पूरा हुआ था? मक्खी का। कवित्री अनामिका के पिता का नाम क्या था? देखिए पिता का नाम बताना तो याद रखिए श्यामा, श्याम नंदन किशोर, ठीक है, श्याम नंदन किशोर। अनुष्टुप किनकी रचना है? उनचास का, अनामिका, ठीक है, क्या होगा? अनामिका। अक्षर ज्ञान शीर्षक कविता में बेटा अड़ा की ड को क्या समझता है? तो याद रखिएगा प्यास, तो इसका राइट आंसर होगा माँ। क्या होगा? माँ, ठीक है। आगे, झरा पालका साहित्य की कौन सी विद्या है? झरा पालका प्यास तो क्या है? काव्य है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया कई बार। मेरे बिना तुम प्रभु शीर्षक कविता के प्यास तो संकलन ली गई है, तो कहाँ से लिया गया है? लाइफ एंड सॉन्ग से, लाइफ एंड सॉन्ग से। जब मेरा अस्तित्व न रहेगा प्रभु तो तुम क्या करोगे, यह किस पंक्ति का कविता है? सही बात है, जब मेरे पास तो हम ही लोग नहीं रहेंगे तो भगवान रह के फिर क्या करेंगे, उनको सेवा कौन करेगा, ठीक है। तो ये प्यास तो मेरे बिना तुम प्रभु, याद रखिएगा option number C is the right answer. Rainer Maria Rilke का जन्म कब हुआ, ये आपसे पूछा जा रहा है, तो इसका राइट आंसर 4 दिसंबर 1875 को, 4 दिसंबर 1875 को। रेनर मारिया रिल्के के माता का नाम क्या था प्यास तो सोफिया, ठीक है। और हिंदी स्वर्ण में संख्या कितनी होती है, हिंदी में स्वर्णों की संख्या कितनी होती है, ये आप लोग कमेंट करके बताएंगे। और हम आपको 56 क्वेश्चन पे आज तो बता दिए हैं, ठीक है, 55 क्वेश्चन हम कंप्लीट कर लिए। और ये तो आप लोग जरूर बता सकते हैं, इतना तो हम भाई भरोसा कर सकते हैं आप लोग कि हिंद स्वर्ण वर्णों की संख्या कितनी होती है, ठीक है। ये भी हम आपको ऑप्शन दे देते हैं। चलिए, एक ए नहीं होगा न डी होगा, या तो बी या तो सी। अब आप ये दोनों बताइए प्रयास तो कौन सा होगा। और आप गई आपको और भी चाहिए कि सर जी एकदम सौ क्वेश्चन को करवा दीजिए, तो आप लोग जरूर कमेंट कीजिए। और सब्जेक्टिव चाहिए तो सब्जेक्टिव के लिए कमेंट कीजिए। इसी प्रकार प्रयास तो हम टोटल चैप्टर को और टोटल सॉरी चैप्टर बोल रहे हैं, टोटल सब्जेक्ट को हम आपको करवा देंगे। वीडियो अगर अच्छा लग रहा है प्रयास तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा और अपने दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलते हैं हम लोग किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।